दोस्तों अगर आपने भी टैली सॉफ्टवेयर सीख रखा है और आपने किसी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई किया है लेकिन अभी आपका इंटरव्यू होना बाकी है, तो दोस्तों अगर आपको उस इंटरव्यू के दौरान में ये बात बोली जाए कि आप हमें टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में सेल वाउचर की एंट्री करके बताओ, और उस सेल वाउचर की एंट्री करने के दौरान आपको ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन भी वहाँ पर फिलअप करनी पड़ेगी, जैसा कि इनवॉइस नंबर है, डेट है, डिलीवरी नोट है, मोर टर्म्स ऑफ पेमेंट्स रहेगी, बायर्स का ऑर्डर नंबर क्या है, डिलीवरी नोट्स की डेट क्या है, मोटर व्हीकल नंबर क्या है, डिस्पैच थ्रू किसके थ्रू है, टर्म ऑफ डिलीवरीज क्या है। तो यानी कि ये जो इन्फॉर्मेशन होती है ये जब कंपनियों में जब बिलिंग होती है, सेल वाउचर कंपनियों में बनता है, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन वहाँ पर फिलअप करना जरूरी होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आके जो टैली ऑपरेटर होते हैं, यानी कि जो नए स्टूडेंट होते हैं अकाउंट्स के, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं ये इन्फॉर्मेशन हम टैली सॉफ्टवेयर में कहाँ से फिटिंग करें, क्योंकि उनको सेल वाउचर की एंट्री करना तो आता है लेकिन ये जो इस टाइप की इंफॉर्मेशन है ये कहाँ से फिलअप होगी, कौन से फीचर्स को हमें यस या नो करना पड़ता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा सस्पेंस पैदा कर देता है एक फ्रेशर अकाउंटेंट के माइंड में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये सारी बातें मैं प्रैक्टिकली बताऊंगा कि आपको प्रैक्टिकल तरीके से अगर आप किसी कंपनी लेवल की हम बात करें तो उस कंपनी में प्रैक्टिकल तरीके से सेल वाउचर की एंट्री को हम टैली सॉफ्टवेयर में किस प्रकार करते हैं, किस प्रकार हम लेजर क्रिएट करते हैं, किस तरीके से स्टॉक आइटम आपको क्रिएट करनी चाहिए, तो ये सारी बातें हम प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप टैली सॉफ्टवेयर में अपना नॉलेज और ज़्यादा इंक्रीज करना चाहते हो तो आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, ताकि हमारी आने वाले हर नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों मैंने इस कंपनी में सेल वाउचर की एंट्री करके रखी हुई है। सबसे पहले हम उस एंट्री को देख लेते हैं। हम जाएंगे डे बुक पे और F2 करके ओपन करेंगे। तो ये एक ही सेल वाउचर की एंट्री है जो अभी हम ये देख रहे थे। तो ये इस टाइप की इंफॉर्मेशन हम किस तरीके से इंफॉर्मेशन ये हमने इस वाउचर के दौरान डाली है, तो ये आज आपको मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए सेल वाउचर की एंट्री करने का प्रैक्टिकल तरीका क्या होता है। तो दोस्तों ये इनवॉइस को हम साथ में रखते हैं। तो अभी आप देख रहे हो यहाँ पर आ रहा है इनवॉइस का नंबर, जो कि इनवॉइस नंबर यहाँ पर होता है इस वाउचर नंबर के दौरान जीरो वन स्लैश दो हज़ार इक्कीस बाईस, और उसके बाद में डेट है यहाँ पे ऑटोमेटिक आई जाती है। तो ये दो बातें बेसिक है, ये तो हम टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री करते हैं तो ये ऑटोमेटिक आ जाती है। उसके बाद में पार्टी अकाउंट नेम और उसके बाद हमें स्टॉक आइटम क्रिएट करनी पड़ती है। तो मैंने यहाँ पर दो स्टॉक आइटम क्रिएट की हुई है, एक कीबोर्ड और एक एचपी माउस का। तो ये भी दिखा देता हूँ आपको मैं कीबोर्ड का जो स्टॉक आइटम है वो किस तरीके से बनाया है। कंट्रोल के साथ हम एंटर प्रेस करेंगे तो हम यहीं पे आके इसको मॉडिफाई कर सकते हैं।
तो हमने इसको कीबोर्ड नाम लिया है, यूनिट्स मैंने एक बार इसको पीस लिया हुआ है और उसके बाद में यहाँ पर इसकी जीएसटी एप्लीकेबल और यहाँ पर इसकी सारी इंफॉर्मेशन, कीबोर्ड है, उसका एचएसएन कोड है और उसके बाद में इसकी जो टैक्स रेट है वो यहाँ पर फिलअप कर दी और उसके बाद में इसको मैंने यहाँ पर कर दिया सेव। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर एचपी माउस की भी स्टॉक आइटम क्रिएट की हुई है और ये कंप्यूटर पार्ट जीएसटी 12% सेल का लेजर यहाँ पे मैंने क्रिएट किया हुआ है अंडर में सेल अकाउंट के। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, इस पर काफ़ी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ और इस पर हम करेंगे वाउचर को सेव एक्सेप्ट करते हुए। तो दोस्तों ये बात तो थी वाउचर को सेव करने की। अब बात आती है ये जो बेसिक इन्फॉर्मेशन अगर हमारे से कोई मांगी जाए तो इसकी इन्फॉर्मेशन हम कहाँ से पोस्ट करेंगे। तो दोस्तों जब भी आप सेल वाउचर की एंट्री कर रहे हो तो आपको F12 press करना है। बाद में आपको इस जर्नल डिटेल में ऊपर के जो तीन ऑप्शन है, provide buyer details, provide dispatch order and export details, provide order details, तो इन सभी ऑप्शन को आपको यस करना है अगर आपके पास ये ऑप्शन नो आ रहे हैं तो। ये प्रोवाइड एक्सपोर्ट डिटेल्स की अगर आपने आउट ऑफ कंट्री अगर इस गुड्स को डिस्पैच किया है तो आप इस एक्सपोर्ट डिटेल को भी यस कर सकते हो। अगर आपने केवल इंडिया में है, ये आपने केवल लोकल ट्रांसपोर्टेशन आपको इन्हें यूज किया है तो आपको इस एक्सपोर्ट डिटेल को यस करने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको जो ये जो तीन ऑप्शन, शुरुआत के तीन ऑप्शन जो दिखाई दे रहे हैं, इनको यस करना जरूरी है। तो इनको यस करने के बाद में इसको मैं कंट्रोल ए के साथ एक्सेप्ट करूंगा और उसके बाद में पार्टी अकाउंट नेम पे आगे जैसे हम इंटर प्रेस करेंगे तो ये डिस्पैच डिटेल की इंफॉर्मेशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी। अब उसके बाद में सबसे पहला ऑप्शन डिलीवरी नोट का, तो डिलीवरी नोट यानी कि अगर आपने इसकी डिलीवरी नोट पहले से बना के रखा हुआ है तो उस डिलीवरी नोट का नंबर भी आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा। और उसके बाद में आपको डिस्पैच डॉक्यूमेंट नंबर, अब जैसे कि मैंने यहाँ पर जो इनवॉइस नंबर है वही डॉक्यूमेंट नंबर दे दिया है। अगर आपने इसके साथ में इस इनवॉइस के साथ में अलग से आपने कोई चालान वगैरह या कोई रफ डॉक्यूमेंट आपने बनाए हुए हैं उसका कोई डॉक्यूमेंट नंबर है तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो। और उसके बाद में डिस्पैच थ्रू, अब ये डिस्पैच थ्रू मतलब आई आप बाई कार आपने मतलब इसको डिस्पैच किया है, लोकल ट्रांसपोर्टेशन आपने कोई यूज़ करी है या फिर आपने कोई बाई एयर बाई कोरियर जो भी आपने डिस्पैच किया है उसकी डिटेल आपको देनी पड़ेगी। जैसे कि मैंने यहाँ पे बाई कार कर दिया। उसके बाद में ये जो माल है वो कहाँ पर जा रहा है तो इसका लोकेशन मैंने यहाँ पर दे दिया डेजिग्नेशन में श्री गंगानगर की। और उसके बाद में कैरियर नेम, एजेंट नेम, अगर आपने ये जो गुड्स है ये किसी एजेंट के थ्रू आपने डिस्पैच किया है तो उस एजेंट का नाम भी आपको देना पड़ेगा। और उसके बाद में bill of lading, L R, R R, यानी कि ये जो बिल्टी नंबर है, अगर आप मान लीजिए आपने कोई ट्रांसपोर्टेशन यूज किया और ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू जो बिल्टी उसका जो एक इनवॉइस बनता है उसका जो डॉक्यूमेंट नंबर है वो हमें यहाँ पर देना पड़ता है। और उसके बाद में मोटर व्हीकल की डिटेल्स, जो भी आपने बाई कार है तो उस बाई कार का जो नंबर है वो आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा।
और उसके बाद में ये ऑर्डर्स की डिटेल है, ये ऑर्डर नंबर क्या है, यानी कि अगर आपने ये जो गुड्स आप जो सेंड कर रहे हो, ये डिस्पैच किया है, इसका ऑर्डर नंबर कौन से ऑर्डर के थ्रू आपने ये जो ऑर्डर लिया हुआ है जो आप अभी सेंड कर रहे हो। और उसके बाद में मोर टर्म्स ऑफ पेमेंट, यानी कि इस सामान की जो पेमेंट्स रहेगी इस बिल की, वो बाय चेक रहेगी या बाय कैश रहेगी, जो भी इसकी कंडीशन है वो हमें यहाँ पर बतानी पड़ती है। और उसके बाद में अदर रेफरेंस, अदर रेफरेंस में अगर आपकी कोई अलग से कोई डिस्पैच की डिटेल लिखनी है, भी जैसे कोई गुड्स है, नोट रिटर्नेबल है या कोई इसका क्लेम नहीं है, कुछ भी अगर इंफॉर्मेशन आपको लिखनी है तो हम अदर रेफरेंस में लिख सकते हैं। उसके बाद में टर्म्स ऑफ डिलीवरी, यानी कि अब ये जो गुड्स आप सेंड कर रहे हो इसकी टर्म्स क्या है, क्या कंडीशन है, अभी आप कितने दिन के अंदर ये माल उस लोकेशन पर पहुंच जाना चाहिए। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे वन डेज दिए, तो आप अपने अकॉर्डिंग कंपनी के रूल के अकॉर्डिंग वन डेज, टू डेज या थ्री डेज जो भी कंडीशन रहती है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। तो इनको हम यहाँ से फिलअप करने के बाद में एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद में पार्टी की डिटेल हमारे पास आ जाएगी, कंट्रोल ए के साथ एक्सेप्ट करेंगे और उसको बाद में हम इसको वाउचर को दोबारा एक बार इसको एक्सेप्ट करेंगे। तो जैसा कि मैंने इसको हम साथ के साथ भी कर सकते हैं और एक्सेप्ट करेंगे। और उसके बाद में हम इसका प्रिंट व्यू अगर हमें भेजना हो या इसका प्रिंट लेना हो तो हम एल्ट पी हम शॉर्टकट यूज करेंगे और उसके बाद में नंबर ऑफ कॉपीज वन रहेगी और इसमें हम ओरिजिनल सेलेक्ट कर लेंगे और इसका एक बार प्रीव्यू हम देख लेते हैं। तो कुछ इस तरीके का प्रीव्यू आपको यहाँ पर नजर आएगा। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन अभी आप देख रहे हो जो हमने फिलअप करी है वो इस कंडीशन पे यानी कि इस फॉर्मेट में आके वो सारी सेव हो जाती है और ये सारा का सारा जो भी आपने फिलअप करी है वो प्रिंट आउट में भी आपको दिखेगा। तो दोस्तों इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं वो अक्सर नए अकाउंटेंट से इंटरव्यू के टाइम में जरूर पूछे जाते हैं। वो इसीलिए पूछे जाते हैं भी क्या उनको एंट्री करने के साथ साथ छोटी मोटी जो बेसिक नॉलेज है उनके बारे में कितनी अच्छी तरीके से जानकारी है, क्योंकि ज़्यादातर ऐसी जो बातें होती है वो जो स्टूडेंट्स होते हैं वो किसी इंस्टीट्यूट में जाके जब टैली सॉफ्टवेयर को सीखते हैं तो ये जो इन चीज़ों को वो ज़्यादातर इग्नोर कर देते हैं। वो मोटा मोटी बेसिकली केवल एंट्रियाँ करना ही सीखते हैं, जबकि एंट्री करने के आप करने के साथ साथ आपको टैली सॉफ्टवेयर के जो बेसिक फीचर्स हैं उनके बारे में भी आपको पता होना जरूरी है। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो से अगर कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज वीडियो को लाइक देके भी जरूर जाना। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।